Ashok Leyland limited share. प्रमुख वाणिज्यिक वाहन कंपनी अशोक लेलैंड को तमिलनाडु राज्य परिवहन निगम टीएनएसटीसी से पाँच सौ बावन बस की आपूर्ति का ऑर्डर मिला है। कंपनी ने बृहस्पतिवार को ये जानकारी दी। कंपनी ने बयान में कहा कि अल्ट्रा लो एंट्री यूएलई बसों को सार्वजनिक परिवहन के उपयोग में लिया जाएगा। क्या है डिटेल? अशोक लेलैंड टीएमएसटीसी को लंबे समय से बस की आपूर्ति करती आ रही है। वह निगम को अब तक लगभग अठारह बस की आपूर्ति कर चुकी है। अशोक लेलैंड के प्रबंध निदेशक एमडी और मुख्य कार्यपालक अधिकारी सीईओ शेनू अग्रवाल ने कहा, ये ऑर्डर बहुत कुशल और तकनीकी रूप से उन्नत उत्पाद बनाने के हमारे समर्पण को मजबूत करता है। ये सार्वजनिक परिवहन की वृद्धि में योगदान भी देता है। हिंदुजा समूह की प्रमुख कंपनी ने कहा कि वह इस ऑर्डर के लिए आपूर्ति अगले कुछ माह में शुरू करेगी। कंपनी के शेयरों का हाल सीएलएसए के एनालिस्ट इस शेयर पर बुलिश हैं और इसे खरीदने की सलाह दे रहे हैं। ब्रोकरेज फर्म ने कहा कि कंपनी के शेयरों में तेजी आने की संभावना है। वैश्विक ब्रोकरेज फर्म सीएलएसए द्वारा दो सौ अड़तीस रुपये के टारगेट प्राइस के साथ काउंटर पर बाय रेटिंग दी है। वर्तमान में इस शेयर की कीमत एक सौ उनहत्तर दशमलव नौ शून्य रुपये है। इस साल अब तक इस वाणिज्यिक वाहन सीवी निर्माता का स्टॉक बेंचमार्क सेंसेक्स में 18 प्रतिशत की वृद्धि के मुकाबले 24 प्रतिशत से अधिक बढ़ गया है। 16 अगस्त को अशोक लीलैंड के शेयर बावन हफ्ते के उच्चतम स्तर एक सौ इक्यानवे रुपये पर पहुंच गए थे। इधर स्थानीय शेयर बाजारों में गुरुवार को तेजी लौटी और बीएसई सेंसेक्स में तीन सौ उनसठ अंक का उछाल आया। सूचकांक में मजबूत हिस्सेदारी रखने वाले एचडीएफसी बैंक और रिलायंस इंडस्ट्रीज में लिवाली से बाजार लाभ में रहा। भारी उतार चढ़ाव भरे कारोबार में 30 शेयरों पर आधारित बीएसई सेंसेक्स तीन सौ अट्ठावन दशमलव सात नौ अंक यानी शून्य दशमलव पाँच एक प्रतिशत की बढ़त के साथ सत्तर हजार आठ सौ पैंसठ अंक पर बंद हुआ। धन्यवाद।